अगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है कर्मया सोचे आप Data Entry Operator यानी बाबु बनना चाहते है या Accountant आप टेली का अधुरा ग्यान पराप्त करना चाहते है या उसके विद्वान बना चाहते है यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक-एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टैली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में आप जानेंगे टैली प्राइम सॉफ्ट्वेर डाउनलोड और इंस्टॉल करना दोस्तों पिछले कुछ वीडियो में हमने मैनियूल अकाउंटिंग के बारे में जरूरी जानकारी आपको दी और अब हम टैली प्राइम पर वीडियो बनाना शुरू कर रहे हैं इस वीडियो में हम टैली प्राइम को डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करते हैं यह पता रहे हैं पर उससे पहले आपको टैली प्राइम के बारे में कुछ जरूरी जानकारी दे देते हैं तो चले शुरू करते हैं टेली प्राइम का सभी लोगों को लंबे समय से इंपजार था और अब यह बिलकुल नए लुक में आ गया है ध्यान रखें टेली प्राइम सिर्फ 64-bit वाले Windows 7 या उसके बाद वाले ऑपरेटिंग सिस्टम को ही सपोर्ट करता है इसलिए अपने सिस्टम पर इसे डाउनलोड करने के पहले अपने सिस्टम का कॉन्फिगरेशन चेक कर ले आपके पास जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका कॉन्फिगरेशन कैसे चेक करते हैं उसके कई वीडियोज आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी और यदि आपका उपरेटिंग सिस्टम 64-bit नहीं है तो आप अपने कम्पिटर सप्लायर से इसे अपग्रेट करवा सकते हैं तो चलिए टैली प्राइन को डाउनलोड और इंस्टॉल करने की प्रक्रिया आपको बता देते हैं टैली सॉप्ट्वर को डाउनलोड करने के लिए हम गूगल क्रोम में टाइप कर रहे हैं डाउनलोड टैली प्राइन अब एंटर की प्रस करेंगे यहां टैली की ओफिशियल वेबसाइट टैलीसॉलूशन्स डॉट कॉम दिखाई पड़ रही है इस पर क्लिक करें देखें वेबसाइट ऊपन हो गई है अब यहां डाउनलोड पर क्लिक करके टैली प्राइम डाउनलोड कर सकते हैं पर सैटप डाउनलोड करने से पहले यहां नीचे लिखे नोट पर ध्यान दे इसमें कहा गया है कि Teleprime Windows 7 या उसके बाद वाले Windows को ही सपोर्ट करेगा और इनमें भी 64-bit operating system और 64-bit processor होना चाहिए यदि आप आवश्चिक system configuration के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो यहाँ here पर क्लिक करें चलिए अब डाउनलोड पर क्लिक करके Teleprime का setup डाउनलोड कर लेते हैं देखिए setup डाउनलोड हो गया है अब यहाँ show in folder पर क्लिक करेंगे अब हमें Teleprime को install करने के लिए setup पर डबल क्लिक करना होगा सेटप पर डबल क्लिक करते ही हो सकता है इस तरह की विंडो आए जिसमें setup को run करने के लिए आपसे permission मांगी जा रही हो हम लिएस पर क्लिक कर रहे हैं ऐसा करते ही Teleprime Setup Manager की एक विंडो उपन होगी जिसमें इस setup के बारे में जानकारी दी गई है इसे के नीचे Teleprime कहां पर install होगा वो path दिखाई दे रहा है यदि आप ये path बदलना चाहते हैं तो configure पर क्लिक करें यहां से आप path बदल सकते हैं हम escape की प्रेस करके पहले वाली स्क्रीन पर जा रहे हैं चलिए अब हम Teleprime को install कर लेते हैं उसके लिए install पर क्लिक करेंगे क्लिक करते ही software install होना शुरू हो जाएगा यह देखिए कुछी seconds में Teleprime install हो गया है और यहां एक message भी दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा है कि हमारी computer के desktop पर इसका एक shortcut भी create हो चुका है यहां हम start Teleprime पर क्लिक करके भी Teleprime को start कर सकते हैं हम इस पर क्लिक कर रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही Tele open हो रहा है हो सकता है Tele open होते ही यहां पर एक security alert आए जिसमें आप से कुछ permission मांगी जा रही हो permission के लिए allow access पर क्लिक करें यह देखिए Teleprime open हो चुका है और application startup की window आ रही है इसे accept करने के लिए enter press कर दें या mouse से accept पर क्लिक करें ऐसा करते ही license की एक नई window आ गई है जिसमें लिखा है Welcome to Teleprime इसमें नीचे license से संबंधित within options दिखाई दे रहे हैं अभी हम इनके बारे में आपको short में बता रहे हैं पहला option है continue in educational mode दूसरा है use license from network तीसरा है reactivate existing license और चौथा है activate new license यह जो use license from network option है इसकी साहता से आप Tally का multi-user यानि की gold version जिसमें हम एक ही समय पर server की साहता से कई computer उपयोग कर सकते हैं इसके existing license को reactivate कर सकते हैं यदि आपने नया license खरीदा है तो उसे activate new license की मदद से activate कर सकते हैं यदि आपके पास पहले से ही single user यानि silver license है तो उसे reactivate existing license की मदद से reactivate कर सकते हैं और यदि आप इस educational mode में ही उपयोग करना चाहते हैं तो continue in educational mode पर mouse से क्लिक करें या keyboard पर P key को press करें इस mode का उपयोग आप initial यानि बिना किसी शिल्क के कर सकते हैं बस एक महत्पुन बाध्यान रखे इडिकेशनल मोड में प्रैक्टिस करते समय आप इसमें सिर्फ तीन तारिखों में ही काम कर सकते हैं एक दो और एक तीस license की अधिक जैनकारी के लिए आप हमारी दो वीडियोज इक्टिवेट न्यू लाइसनस ओफ टली प्राइंब बयां अकांटिंग न प्रॉब्ल्म और र्एक्टिवेट एक्शिस्टिं लाइसनस ओफ टली प्राइंब टेली प्राइम में हिसाब किताब रखने के लिए नई कंपनी बनाना साथ ही सीखेंगे टेली स्टार्ट करना, कंपनी शट करना और टेली बंद करने के बारे में